हेलो माय फ्रेंड्स आज मैं आपको Banarash ghat पेंटिंग बना के दिखाऊँगा। Banarash ghat पेंटिंग मैं water colour water water colour से बनाऊँगा। आप देखिए, मैं पहले वो बनारस का जो आर्किटेक्चर और एक साधु बाबा को ड्राइंग किया और अभी फ्लैट ब्रश लेके प्लेन water colour से बाहर का जो बैकग्राउंड पार्ट है, उसमें मैंने प्लेन वाटर वाटर से, प्लेन वाटर से भिगा दिया। तो इसमें मैंने फ्लैट ब्रश को एक एक के जगह दो बार मैं भिगाया क्योंकि अच्छा करके उसको भिगाना चाहिए। इसलिए मैं ये मोटा फ्लैट ब्रश से मैंने ये दोबारा भी चारों तरफ़ से मैंने बैकग्राउंड पार्ट में प्लेन वाटर डाला। इसके बाद मैंने अल्ट्रामाइन ब्लू और आइवरी ब्लैक थोड़ा मिक्सिंग करके दूसरा दूसरा एक फ्लैट ब्रश से मैंने आसमान का पार्ट में डाला। इधर आसमान का पार्ट में थोड़ा थोड़ा कई कई जगह पे डाल रहा हूँ, आप देखते रहिए। उसके साथ मैं जो गंगा का जो पार्ट है उसमें भी हल्का सा डाल दिया। और नीचे जो बैकग्राउंड पार्ट है उसमें भी कई कई जगह साधु बाबा का, साधु बाबा छोड़ के दूसरे जो अदर्स बैकग्राउंड पार्ट में मैं ये वो सेम टोन ही जैसे अल्ट्रामेन ब्लू और ब्लैक मिक्सिंग करके जो टोन आया, वही हल्का सा मैंने डाल दिया। इसके बाद मैं थोड़ा सा वो डार्क टोन, उसका ही जो डार्क टोन है अल्ट्रामेन ब्लू और ब्लैक का जो डार्क टोन है वो थोड़ा थोड़ा सा लगाया। मैं इस काम में जो दिखाना चाहता हूँ, जो एक साधु बाबा बनारस घाट का घाट का, घाट में सीढ़ी से ऊपर चढ़ रहा है। अच्छा, इसमें अभी देखिए मैं परमानेंट ऑरेंज और परमानेंट येलो मिक्स करके आर्किटेक्चर का जो पार्ट है उसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके कलर लगा रहा हूँ। कहीं पे थोड़ा सा रेड टच करके दूसरा जगह पे भी डाल रहा हूँ।
ये स्प्रेड हो रहा है क्योंकि मैंने पहले ही बैकग्राउंड भिगा दिया तो इसलिए ये स्प्रेड होके पानी कलर थोड़ा सा नीचे आ रहा है। मैं और फ्रेश पानी से एक ही जगह पे टच कर दिया क्योंकि इसमें लाइट वे पे वो कलर स्प्रेड हो जाएगा। अभी मैं दूसरा जो आर्किटेक्चर का दूसरा जो पार्ट है, उसमें मैंने वो जो अल्ट्रामेन ब्लू और क्रिम्सन और थोड़ा सा परमानेंट येलो टच करके जो डार्क टोन आया, उस, वो मैं अप्लाई किया। और सेम टोन थोड़ा सा पानी से पतला करके सेम टोन में सदुआ का साइड से मैंने जो ड्राइंग का पार्ट है, ड्राइंग का साइड से मैंने वो कलर डाल दिया। डाल रहा हूँ, अब देखते रहिए कैसे मैं डाल रहा हूँ। ड्राइंग का ऊपर कलर नहीं आना चाहिए तो इसलिए मैंने एकदम बहुत सावधानी से सेवन लेयर ब्रश से मैंने ये कलर डाल रहा हूँ। मैं कोशिश करूँगा जो कलर साधु बाबा का ऊपर नहीं आना चाहिए ये कलर, इसलिए मैं थोड़ा सा सावधानी से कर रहा हूँ। और जो Banarash ghat का जो सीढ़िया का पार्ट है वो मैं थोड़ा सा कलर लगाया, फिर फ्लैट ब्रश से थोड़ा सा हल्का भी कर दिया। मैं हमेशा एक कोशिश करता हूँ सिंपल काम करने के लिए, और इसमें मेरा जो एक टारगेट पॉइंट है मिनिमम वर्क मैक्सिमम इफेक्ट। मान लीजिए मैं एक काम कर रहा हूँ, उसमें कई पार्ट पे मैं डिटेल करूँगा, अदर्स पार्ट में मैं इतना ज़्यादा डिटेल नहीं करूँगा। अच्छा, अभी अब देखिए मैं दूसरा एक सेवन लेयर लिया और मैं थोड़ा सा प्लेन पानी लेके वो फेस, हैंड और पैर पे हल्का से डाल दिया पानी। और इसके बाद ऑरेंज और क्रिम्सन और परमानेंट येलो मिक्स करके फेस पोर्ट्रेट में और हैंड का पार्ट में डाल रहा हूँ।
पैर का पार्ट में भी डाल रहा हूँ। मैं इस इस water colour painting के मैं कोशिश करूँगा सबसे ज़्यादा फिनिश कर करने के लिए साधु बाबा को। साधु बाबा को अच्छे से फिनिश करके वो आर्किटेक्चर का जो पार्ट है वो मैं <clears throat> थोड़ा सा कम डिटेल करके काम फिनिश करूँगा। यही मेरा टारगेट पॉइंट है, अभी देखता हूँ। अभी जो साधु का जो साधु बाबा का जो पागड़ी है, पागड़ी में मैंने ऑरेंज डाला और थोड़ा सा वर्मिलियन और क्रिम्सन मिक्स करके और एकदम ऊपर तरफ़ डार्क टोन में जो अभी जो कलर लगा रहा हूँ उसमें थोड़ा सा cream the Prussian blue mix करके डार्क डार्क टोन भी डाल दिया एक साथ। इसमें क्या होगा, एकदम लाइट एंड शेड निकल के आ गया, आ रहे हैं। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ जो पेपर वाइट जो है वो रखने के लिए, उसमें काम करने में बहुत मज़ा आता है। मैं कोशिश करता हूँ। अभी वही सेम कलर टोन है। और मैंने थोड़ा सा पानी से ये पार्ट भिगा लिया। दाढ़ी का नीचे जो पार्ट है और ड्रेस का, साधु बाबा का जो ड्रेस है उसमें कहीं कहीं जगह मैंने थोड़ा सा नॉर्मल पानी से डाल दिया। डाल के उसके बाद मोटा एक seven layer brush twelve twelve number का ब्रश लिया और तो, तो वो कलर मैं ड्रेस में डाल रहा हूँ। उसका साथ जो डार्क एरिया है उसमें थोड़ा सा प्रूशियन ब्लू मिक्स करके अल्ट्रामरीन मिक्स करके टच अप कर देता हूँ। इसमें क्या होता है, एक साथ डार्क लाइट निकल के आ जाते हैं।
साधु बाबा का हाथ में जो त्रिशूल है, त्रिशूल को मैंने अभी त्रिशूल में वाइट छोड़ के वो जो ड्रेस का कलर है उसमें मैंने कलर डालूँगा। उसमें क्या होगा, जो त्रिशूल ऑटोमेटिक रिलीफ हो जाएगा। अभी देखते रहिए मैं कैसे त्रिशूल को वो ड्राइंग के हिसाब से जहाँ पे ज़रूरत है डार्क टोन का वहीं पे मैं डार्क टोन डालूँगा। पहले ऑरेंज और क्रिम्सन मिक्स करके और कहीं पे वर्मिलियन रेड मिक्स करके वो साधु बाबा का जो ड्रेस है, ड्रेस का पार्ट डाउन पार्ट में मैं डाल रहा हूँ। अभी जो डार्क पार्ट है उसमें क्रिम्सन का पार्ट ज़्यादा है, क्रिम्सन और इसके और भी जो नीचे पार्ट है उसमें मैं थोड़ा सा प्रूशियन ब्लू अप्लाई किया। अभी जो ड्रेस का, जो साधु बाबा का ड्रेस का जो डाउन पार्ट है उसमें मैं क्या करूँगा, उसमें मैं जो एकदम जो डार्क पार्ट है उसमें मैं कोशिश करूँगा प्रूशियन ब्लू, अल्ट्रामरीन और क्रिम्सन मिक्स करके एकदम डार्क पार्ट में अप्लाई करने के लिए। आप देखिए मैं ब्रश पे वही कलर लिया, एकदम डार्क टोन अप्लाई किया। इसका साथ दूसरा ब्रश में जो कलर लिया थोड़ा सा ऑरेंज और क्रिम्सन मिक्स करके वो इसका साथ टच अप कर दूंगा। उसमें लाइट एंड शेड वो दोनों कलर मिक्स होके एक बहुत अच्छा कलर तैयार हो जाएगा और देखने में भी तो खूबसूरत होगा और लाइट एंड शेड भी क्रिएट हो जाएगा।
इसके बाद मैंने अभी जो पोर्ट्रेट का पार्ट है, साधु बाबा का जो पोर्ट्रेट का पार्ट है, उसमें मैं अभी वो ऑरेंज और क्रिम्सन और थोड़ा सा अल्ट्रामेन टच करके फिनिश कर रहा हूँ। देखिए लेफ़्ट साइड में जो डार्क पार्ट है उधर डार्क अप्लाई करके फिर ऑरेंज मिक्स करके उसको पोर्ट्रेट को फिनिश करूँगा। उसको इसके बाद साधु बाबा का जो फोर हेड है कॉपल, उसमें मैं वर्मिलियन का रेड का एक टीका लगाऊँगा। एक्चुअली मैं हमेशा ही ये करता हूँ जो आ, आ, मैं यूट्यूब का जो काम छोड़ता हूँ उसमें सब में मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक यूज़ करता हूँ। ये पहला बार हुआ मैं आप लोगों को हिंदी में बोलने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। मेरा कन्वर्सेशन में कोई दिक्कत होगा थोड़ा हमको क्षमा कर देना, मेरा दोस्त समझ के वो देख लेना अच्छा तरफ से। अभी देखिए साधु बाबा का जो दाढ़ी का पार्ट है और मुंह का जो पार्ट है उसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके डार्क अप्लाई अप्लाई कर रहा हूँ, जैसे पोर्ट्रेट बहुत अच्छा से निकल निकल पाएगा। देखिए निकल जाएगा। गला में जो रुद्राक्षों का माला होता है वो डाल के रखा है, वो भी मैं डार्क क्रिम्सन और क्रिम्सन रेड और प्रूशियन ब्लू मिक्स करके थोड़ा थोड़ा करके मैं वो माला बना दिया।
और दाढ़ी में मैंने थोड़ा सा अल्ट्रामरीन ब्लू और ऑरेंज मिक्स करके लाइट वे पे दाढ़ी पे डाल दिया और त्रिशूल पे भी सेम कलर डाल दिया। त्रिशूल का हाथ जो हाथ से पकड़ के रखा है, बैक साइड में थोड़ा सा ब्लू स्टोन है और सामने जो पार्ट है उसमें मैंने वाइट छोड़ के वो त्रिशूल को मैं कर रहा हूँ। मेरे को ये पार्ट बहुत पसंद होता है जो मैंने पेपर वाइट छोड़ के काम करना मेरे को ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ पेपर वाइट छोड़ के काम करने के लिए। तो आपको ये पार्ट देखने में ही पता चल जाएगा मैं कैसे कर रहा हूँ वाइट छोड़ के, आप देखते रहिए। साधु बाबा का जो लेफ़्ट हैंड है उसमें मैंने उसका उस पार्ट में मैं डार्क डाल रहा हूँ। इसके उसका उनका हैंड का शेडो आएगा, शेडो भी मैं थोड़ा सा डार्क टोन पे डाल दूँगा। इसमें सेम कलर यूज़ किया क्रिम्सन और प्रूशियन ब्लू। इसमें क्रिम्सन कलर ज़्यादा होगा और प्रूशियन ब्लू थोड़ा सा कम होगा। हाँ ये शेडो निकालने के लिए। देखिए वो जो <clears throat> त्रिशूल का पार्ट है, मैं कैसे त्रिशूल को भी हाईलाइट करूँगा और उसका शेडो भी कैसे हाथ का शेडो आएगा वो भी मैं करके आपको दिखा रहा हूँ। अभी तक मेरा मेरा जो टारगेट पॉइंट है साधु बाबा का बहुत अच्छा से कैसे फिनिश हो सकता है वो कोशिश करूँगा। तो पूरा साधु साधु बाबा का जो ड्राइंग है उसमें मैं पूरा नहीं काम करूँगा, जैसे पैर का पार्ट, पैर में हल्का डार्क और लाइट मिक्स करके कलर कर दूँगा।
अभी जो आ, ये दाढ़ी का पार्ट है कोई कोई जगह पे मैं और भी डार्क टोन अप्लाई कर रहा हूँ क्योंकि अभी थोड़ा थोड़ा भीगा है, उसमें थोड़ा सा डार्क अप्लाई कर, करने में वो मिक्स अप होके बहुत सॉफ्ट एक टोन आता है। वो वो भी करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो इसलिए मैंने ऐसे कर रहा हूँ, थोड़ा सा भीगा, जब भीगा है उसी टाइम पे मैं कर रहा हूँ। उसमें जो लाइट एंड शेड निकलेगा ना, वो एकदम सॉफ्ट होता है। अभी जो मेरा काम चल रहा है, इसमें मैं सेकेंड टोन थर्ड टोन दोनों ही अप्लाई कर रहा हूँ। पहले सेकेंड टोन यूज़ कर रहा हूँ, उसके बाद कई कई जगह पर एक्स्ट्रा जो मैक्सिमम जो डार्क का ज़रूरत है, वो मैं अप्लाई कर रहा हूँ। अभी उनका हाथ में भी मैंने थोड़ा डार्क अप्लाई कर दिया, उसमें हाथ त्रिशूल को पकड़ के रखा है। दूसरा हाथ जो है राइट हैंड, उसमें एक आ, एक पॉट पकड़ के रखा है। उसमें मैं पहले येलो परमानेंट येलो से और थोड़ा सा ब्राउन मिक्स करके उसको ड्राइंग को हल्का सा लाइट छोड़ के कलर अप्लाई कर दिया। फिर जो थोड़ा सा डार्क करने के लिए मैं प्रूशियन ब्लू, अल्ट्रामेन और क्रिम्सन मिला के वो जो डार्क पार्ट है उसमें मैं डाल दूँगा। इसमें जो पॉट है उसमें देखिए कहीं की रिफ्लेक्शन जो लाइट है, मैं वहीं पे एकदम पॉट का जो कलर है वो मैं छोड़ के डार्क टोन अप्लाई कर दिया, उसमें रिफ्लेक्शन आ गया कई कई जगह पे, जैसे चमका रहा है।
अभी मैक्सिमम डार्क मैं अप्लाई कर दिया यहीं पे। अच्छा। और त्रिशूल के नीचे कई कई जगह पे जैसे जैसे ज़रूरत मेरे को लग रहा है यहीं पे डार्क टोन डालने में और भी रिलीफ हो जाएगा तो मैं उसी के हिसाब से मैं कई कई जगह पे डार्क डाल रहा हूँ। अभी देखिए डार्क टोन मैंने कई कई जगह पे अप्लाई कर रहा हूँ। साधु बाबा का जो पैर का पार्ट है, पैर का पार्ट मैं डार्क टोन से वो ड्राइंग का हिसाब से मैं कलर लगा रहा हूँ। त्रिशूल का भी। ये जो पार्ट है, इसमें मैं थोड़ा सा थोड़ा सा ड्राइंग करके छोड़ रहा हूँ क्योंकि इस, ये पार्ट सूख जाएगा तो आगे मैं दूसरा जो पार्ट होगा वो वो स्टार्ट करना चाहता हूँ। तो ये पार्ट में मैं थोड़ा सा जो जहाँ पे जहाँ पे जैसे जैसे ज़रूरत डार्क पार्ट का ज़रूरत है, डार्क मैं अप्लाई कर रहा हूँ। ये पार्ट थोड़ा सा सूखने के लिए टाइम लगेगा तो सूख तो मेरा बैकग्राउंड का जो कलर है, बैकग्राउंड मेरे हिसाब से सूख गया। तो अभी मैं क्या करूँ, जो पीछे वाला जो आर्किटेक्चर का पार्ट है बनारस का, ये आर्ट आर्किटेक्चर पार्ट में मैं परमानेंट ऑरेंज और येलो मिक्स करके जो एकदम टॉप पार्ट है उसमें मैं कलर लगा रहा हूँ। उसको थोड़ा सा लाइट एंड डार्क शेड डालने के लिए मैं इसका साथ वो ऑरेंज का साथ मैंने अल्ट्रामेन ब्लू और क्रिम्सन और प्रूशियन ब्लू तीनों मिक्स करके ये डार्क टोन में मैं ये ड्राइंग फिनिश कर रहा हूँ। ये जो पीछे वाला जो आर्किटेक्चर है मैं इसमें ज़्यादा काम नहीं करूँगा क्योंकि मेरा टारगेट पॉइंट ही है, सामने ज़्यादा काम होगा जो साधु बाबा का, और पीछे जो आर्किटेक्चर है वो सजेशन हिसाब से ही मैं इसका कलर डालूँगा। सो मैंने उसी के हिसाब से ही चल रहा हूँ।
मेरा सबसे फेवरेट सब्जेक्ट है Banarash ghat. मैं Banarash ghat का बहुत सारे ड्राइंग करता हूँ, मेरे को बहुत पसंद होता है क्योंकि उधर का आर्किटेक्चर मेरे को वही का आर्किटेक्चर में मैं आर्किटेक्चर से मैं बहुत इंस्पायर्ड हूँ। और आप देखते रहिए, मैं इधर पतला ब्रश से काम कर रहा हूँ। और पहले मेरे हाथ में दो ब्रश है, एक डार्क टोन का ब्रश है, एक लाइट टोन का ब्रश है। मेरे को ये कर, ये स्टाइल में काम करने में इजी लगता है क्योंकि जो जहाँ पे ज़रूरत पड़े उसी के हिसाब से मैं चलता हूँ। आर्किटेक्चर का पार्ट में मैंने देखिए थोड़ा सा आ, तो वो जो कलर टोन है वो हल्का करके मैं डाल रहा हूँ और पीछे जो बैकग्राउंड है उसमें मैं थोड़ा सा डार्क डालूँगा। और इधर भी थोड़ा सा डार्क डाल के फिर लाइट लाइट पतला पानी से पानी लेके पतला करके मैं मिक्स अप कर दूँगा। पीछे वाला जो आर्किटेक्चर पार्ट है थोड़ा सा मैंने पर्सपेक्टिव पर्सपेक्टिव का हिसाब से वो थोड़ा सा हाइट में शॉर्ट होगा उसी के हिसाब से मैंने वो, वो कलर से ही कलर पर्सपेक्टिव करके मैं ये ड्राइंग कर रहा हूँ। और इसके लिए मैं जो आ, आ, दो पार्ट एक तो डार्क टोन और एक लाइट टोन में हल्का सा करके मैं ये ड्राइंग करूँगा क्योंकि ये बहुत बहुत ही दूर है। साधु बाबा का जो ड्राइंग है उससे वो बहुत ही दूर है। उसका हिसाब से मैंने एकदम जितना हल्का हो सकता है हल्का करना पॉसिबल हल्का से वो ड्राइंग करूँगा और उसका अंदर भी ड्राइंग भी रहेगा और जो उधर जितना सारे फिगर वगैरह है वो भी मैं एकदम हल्का टोन पे ही करूँगा। और Banarash ghat का एक चीज़ मेरे को सबसे जो ज़्यादा अच्छा लगता है वो है उधर का, वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है, वो है उधर का बनारस का अम्ब्रेला छतरी जो होता है। वो छतरी छतरी मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है। मैं भी, मैं हार्ड ड्राइंग हार्ड पेंटिंग में मैं ये कोशिश करता हूँ Banarash ghat का जब भी मैं ड्राइंग करता हूँ उसमें दो तीन छतरी तो डालने के लिए कोशिश करता ही करता हूँ। क्योंकि मेरे को वो छतरी का जो स्टाइल है एकदम हाफ़ सर्कल वाला जो स्टाइल है मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है। और इसलिए मैंने इधर छतरी का भी ड्राइंग करूँगा, आप देखते रहिए। तो मेरे को वो जो फिगर फिगर उधर जो फिगर है वो भी मैं करूँगा, फिर भी एकदम लाइट वे पे, हल्का वे पे मैं डार्क करके ड्राइंग करूँगा। फिर वो हल्का दूसरा ब्रश में मैं हल्का कलर लिया, पानी मिक्स करके उससे मैं टचअप करके मिक्सअप कर दूँगा। इसमें इसमें एक बात होगा जो तो ये आदमी है उधर, फिर भी एकदम लाइट वे पे, बहुत दूर है इसलिए उसको ज़्यादा नहीं दिखाई देगा। ये, ये सोच के ही मैंने ये ऐसे कर रहा हूँ। और Banarash ghat में जो साधु साधु तो साधु बाबा जो पुरोहित लोग आता है वहीं पे पूजा पाठ करता है, वो एकदम गंगा का बगल में ही। तो मैं वहीं का भी ड्राइंग दिखाऊँगा, किंतु फिर भी एकदम लाइट वे पे, हाँ, क्योंकि इतना दूर है उसको ज़्यादा दिखाने का ज़रूरत नहीं मेरे हिसाब से। तो मैं इसी हिसाब से ही मैं कर रहा हूँ। और Banarash ghat का और एक आ, अच्छा और एक पार्ट मेरे को ज़्यादा अच्छा लगता है, ये यहीं पे बहुत सारे पुण्यर्थी आते हैं इधर नहाने के लिए और पूजा पाठ करता है। विभिन्न कास्ट का आदमी भी इधर आता है, देखता है, इतना सुंदर। और उधर का जो सीढ़ियाँ है वो तो बहुत ही बहुत ही मस्त, वो तो मेरे को कितना अच्छा लगता है आपको कैसे समझाऊँ। ये एक पार्ट है, ये एक स्पॉट है जहाँ पे आप सीढ़ियाँ भी मिल जाता है और बोट भी मिलता है, छतरी भी मिलता है, सब कुछ मिलता है। बहुत डिफरेंस टाइप का आ, आदमी, औरत, तो बच्चा सब कुछ दिखाई देता है। डिफरेंस कलर का ड्रेस वो तो बहुत ही मेरे को अच्छा लगता है, मैं वहीं से इंस्पायर्ड होता हूँ।
अभी जो Banarash ghat का जो सीढ़ियाँ है, मैं उसका डिटेल नहीं ड्राइंग करूँगा। मैं डिटेल नहीं ड्राइंग करूँगा क्योंकि डिटेल ड्राइंग करने में मेरे को तो, मेरा जो सब्जेक्ट है वो वो उभर के नहीं आएगा। सो मैं थोड़ा सा सजेस्टिव लाइन के हिसाब से मैं आ, वो सीढ़ी सीढ़ी का काम करूँगा। मान लीजिए जस्ट लाइन ड्राइंग के हिसाब से। और अभी आ, मैं जो साधु बाबा का जो पैर का पार्ट है वहीं पे मैं थोड़ा सा डार्क डाल के आ, उसके साथ लाइट कलर मिक्सिंग करके वो जो एक शेडो उनका जो शेडो निकलेगा वो मैं डालूँगा। आप देखते रहिए, मैं डार्क करके फिर दूसरा एक ब्रश से मैं वो डार्क पार्ट हटा दूँगा और मिक्स अप कर दूँगा तो जो बैकग्राउंड का साथ। जो फ्लोर पे वो चल रहा है, जो सीढ़िया का ऊपर वो साधु बाबा चल रहा है, उसका उसका हिसाब से मैं करूँगा। अब देखते रहिए, मैं इधर भी वो सेम ही कलर टोन है वो प्रूशियन अल्ट्रामेन ब्लू और क्रिम्सन, इधर अल्ट्रामेन ब्लू ज़्यादा होगा और क्रिम्सन थोड़ा सा होगा और परमानेंट ऑरेंज जो है वो, वो एकदम ही बिल्कुल ही कम है। ये डाल के साधु बाबा का जो शेडो आएगा वो मैं डाल रहा हूँ। और उनका जो त्रिशूल है वो भी हाथ में है, वो भी मैं थोड़ा आस्ते करके डाल रहा हूँ। आप देखते रहिए। मैं मैं जो काम कर रहा हूँ ये काम आपको पसंद आएगा तो आप ज़रूर इसको लाइक ज़रूर करना। और आ, कोई कुछ मेरे को काम को डेवलप करने के लिए कोई सजेशन आपके पास है तो आप दे सकते हो। उसमें कोई आ, मैं मेरे मेरे को भी अच्छा लगेगा। मैं आग, आगे और भी अच्छा कैसे आ, आपको कर सक आगे कैसे आपको और भी आगे करके आपको दिखाऊंगा कैसे और भी अच्छा हो सकता है। ये मेरा टारगेट पॉइंट है, ये कैसे और भी अच्छा हो सकता है। अच्छा करने के लिए मैं सबका सजेशन चाहता हूँ, जिसको जिसका मन कर रहा है जो कुछ बोलने के लिए आप बोल सकते हो। और एक बात है, आप लोग मेरे को पसंद आए तो हो गया तो आ, मेरा काम पसंद आए तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना और आपको फ्रेंड लोगों का साथ भी शेयर कर देना, उसमें सब लोगों को पता चल जाएगा मैं आ, आ, कैसे कोशिश कर रहा हूँ।
अभी देखिए जो सीढ़ी का सीढ़ी में, सीढ़ी का जो ड्राइंग है, मैं ज़्यादा नहीं करूँगा क्योंकि हल्का हल्का टोन लगा के मैंने जस्ट लाइन ड्राइंग मार दिया। इस लाइन ड्राइंग करके ये कर रहा हूँ कि क्योंकि डार्क पार्ट में, डार्क जो पार्ट है उसमें और भी थोड़ा सा डार्क अप्लाई करूँगा। उसमें मैं देखिए स्ट्रेट थोड़ा कहीं कहीं की जगह पे लाइन डाल दूँगा। उसमें लगेगा ये सीढ़ी है, सीढ़ी चढ़ के साधु बाबा चल रहे हैं। और अभी आ, मैं मेरा तो मैक्सिमम काम ही ख़त्म हो गया। कहीं कहीं जगह पे मैं टच अप कर रहा हूँ जो फाइनल टच जो होता है मान लीजिए कहीं कहीं छोटा छोटा जो स्पॉट होता है कहीं कहीं मिस टच अप करना होता है डार्क लाइट जो भी हो डॉट डॉट वगैरह वो सीढ़ी का जो कैरेक्टर है वो डालने के लिए कहीं कहीं जगह पे और भी डार्क डालना पड़ता है वो भी करूँगा। आ, मेरा काम ऑलमोस्ट तो ख़त्म होने का ही ख़त्म हो रहा है। अभी तक पूरा थोड़ा थोड़ा कुछ बचा हुआ है। मैं और और कभी कभी ऐसा होता है कोई काम फिनिश हो गया है फिर भी लग रहा है थोड़ा सा और भी काम होने में अच्छा लगता है तो मैं करूँगा। इस काम में भी ऐसे हुआ। आ, मैं थोड़ा पूरा डार्क टोन लगा के ख़त्म बिल्कुल ख़त्म कर दिया। फिर मेरे को लगा थोड़ा थोड़ा कहीं जगह पे छोटा मोटा काम करने का ज़रूरत है तो मैंने इस इस आ, इस पेंटिंग मैंने ये किया। अभी देखिए मेरे हिसाब से लग रहा है तो ये काम ख़त्म हो गया। मैं साइन भी कर रहा हूँ, मैं साइन करता हूँ ये भौमिक बोल के। तो आ, इसके बाद भी क्या हुआ, हुआ मेरे को लगा कहीं कहीं जगह पे और और भी थोड़ा सा टच अप करना है तो मैं कहीं कहीं जगह पे और भी टच अप करूँगा।